हेलो बच्चो गुड मॉर्निंग ओल आफ यू मैसेल्फ रिखा बंबुल्या आज हम स्टार्ट करेंगे सर्कुलेटरी सिस्टम इलेवन्थ स्टांडर का आपकी इंसेर्टी में चेप्टर दिया हुआ है 18 ओके सर्कुलेटरी सिस्टम तो आपके दिमाग में क्वेशन होगा कि यही से हम क्यों स्टार्ट करेंगे तो देखो बटा हम नीट की हम बात करेंगे तो यही कॉजन इन पूरी इस चेप्टर में से पूरे human physio हम cover करेंगे human physio में से per chapter definitely 3-4-4 question आते ही और ये chapter तो इतना IMP है कि इसमें से हर साल 3-4 question तो होती ही तो हम start करेंगे आज circulatory system ये जो वीडियो है आपकी NEET की exam भी नजदिक आ रही है तो ये वीडियो 12th बच्चों के लिए तो हे ही बट 11th वाले भी cover कर सकते है जो 12th में आएंगे इस साल जो जिन्होंने 11th ले ही लिया है वो भी इस वीडियो लेक्चर देख सकते हैं क्योंकि उसके लिए भी NEET तो देनी है तो हम बात करेंगे circulatory system की तो circulatory fluid के हम बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे blood and limbs blood vessels में हम बात करेंगे arteries, capillary, veins and portal system और pumping device की हम बात करेंगे तो के heart यहाँ से ही question आएंगे IMP नहीं है, very very IMP है यहाँ से question आते ही है यहाँ पे जो हम आज के वीडियो लेक्चर में हम सायद यही cover होगा blood तो आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो क्या है, बेजिक बेजिक है यहाँ पे आज कोई conceptual नहीं है बेजिक बेजिक मतलब जो आप लोग 9th और 10th में पढ़कर आए हैं वही हाज हम बेजिक बेजिक बात करने वाले हैं तो चलो blood के हम बात करेंगे बेटा blood is a fluid connective tissue उसका origin कहां पे है मिजोडर्मल तो प्वेशन यहाँ से आ सकता है मिजोडर्मल ओरीजिन है उसका कोई भी connective tissue हो उसका origin कहां से होगा मिजोडर्मल में से तुम लोग पढ़ चुके होंगे हमारे बोड़ी के अंदर 4 टैप की tissue होती है connective tissue, muscles, nerve tissue उसमें से connective tissue में हम blood के बारे में भी वबात की थी तो blood में उसका origin हमारे हम जब मदर के uterus के अंदर होते हैं तब तीन टैप के layer देखने मिलते हैं embryonic layer, ectoderm, misoderm और endoderm, इसी layer में से सारे organ बनते हैं तो blood क्या है बेटा, blood एक connective tissue है ना, fluid connective tissue है क्या है बेटा, fluid connective tissue उसका origin कहां से है बेटा, misoderm तो equation यहां से आ सकता है बेटा hematology study of blood and its disease, उसको हम क्या बोलेंगे बेटा hematology, okay volume of blood की बात करें बेटा तो के male के अंदर जो blood होता है approximately होता है बेटा, 5 liter, और female की बात करते है बेटा, तो के 4 to 4.5 liter, okay male में थोड़ा ज्यादा होता है comparison to female ऐसा क्यों होता है बेटा, देखो blood को बनाने भाले, बहुत सारे होर्मन होते हैं blood को जो बनाते हैं उसके लिए बहुत सारे होर्मन responsible होते हैं, बट उसमें से एक होर्मन है जिसका नाम है androgen, okay androgen भी erythropoiesis में मदद करता है तो androgen का level male के अंदर थोड़ा ज्यादा होता है comparison to female female के अंदर उसका level क्या होगा, बेटा, कम होगा वैसे देखा जाए तो blood को बहुत सारे hormones बनाते हैं, बट उसमें से एक hormone है, जिसका नाम है androgen तो androgen का level male के अंदर ज्यादा होता है female के अंदर थोड़ा कम होता है तो male के अंदर लेखा जाए तो approximately blood कितना होगा, बेटा 5 liter जो female to comparison to क्या होगा, बेटा थोड़ा ज्यादा होगा, ओके अब body weight के हिसाब से हम देख ले तो male के अंदर 8% 8% of body weight कितना होगा पेटा, male का जितना body weight होगा, उटना 8% उसके अंदर क्या होगा, बेटा उसके weight के हिसाब से उतना blood होगा female के हम बात करें पेटा तो के 7% 7% of body weight female के अंदर हम बात करें तो कितना होगा 7% अब extra cellular fluid की हम बात करें बेटा आपमें दिमाग में question होगा कि क्या है बेटा ये एक्स्ट्रा सिल्वर फ्लूड की हम बात करें तो हमारे देखो बेटा नेचर ने बहुती अच्छा किया है नेचर ने क्या किया पता है हमारी बोडी के अंदर अलग-अलग जगा पे अलग-अलग filter system रख दी देखो हमारे पूरी बोडी में main component fluid कौन है बेटा ब्लड है तो उसी ब्लड में से ये सारे फिल्टर बनते हैं ब्लड फिल्टर होगा तो एक दूसरा ब्लड बनेगा देखा जाए तो देखो बेटा हमारी आइस के अंदर क्या होता है एक्वेस हुमर होगा फिर हम ब्रेन की बात करें तो ब्रेन के अंदर होता है सेरीब्रो स्पाइनल फिल्ड फिर हम बोन की बात करें तो वहाँ भी होता है साइनोगियल फिल्ड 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 बनेगे बनते कहां से है ब्लड में से बने ना लिंफ की बात करें तो हम लिंफ के बारे में तो हम यही चेप्टर में पढ़ने भी वाले हैं तो हमारे बोडी के अंदर जितने भी दूसरे फिल्ड है उन सबको मिला कर ब्लड भी उसमें आ जाएगा उन सबको मिला कर हम क्या स्क्राइब उसके लाजना होता है तो कितना होता है 15N कितना होता है बैटा 15 लिटर तो बहुत एजी है न देखो बलड कितना है बैटा approximately 5 लिटर एक्स्टा सेलललर फ्लूड कितना है बैटा 15 लिटर बलड भी इसमें आ गया ना क्या गया बैटा बलड भी आ गया तो मैं ऐसा लिख सकती हूं बैटा ब्लड फॉर्म ब्लड फॉर्म 33% 33% of extra cellular extra cellular fluid मैं ऐसा लिक सकती हूँ बेटा कितना परसंट यह आ सकता है बेटा एक्जाम में extra cellular fluid का कितना परसंट ब्लड होता है बेटा तो कि 33% pH of blood की हम बात करें बेटा pH of blood की बात करें तो pH of blood के अंदर हम को pH में हम देखा जाए तो यहाँ से question आ सकता है किसे तो कि arteries और wings, artery में भी pH अलग होती है और वेन में भी pH अलग होती है केसे तो देखो यहाँ पर एक मिनिट यहाँ पर हम आर्टरी के बारे में बात करेंगे बिटा आर्टरी में pH कितनी होती है बिटा 7.4 कितनी होती है बिटा 7.4 तो 7.4 क्यों होगी तो कि आर्टरी में CO2 का लेवल CO2 का लेवल क्या होता है बिटा कम होता है क्या होता है बिटा कम होता है ही होगा एच्छ अध्य क्या होगी बेटा सब्सक्रिछ भी-एच्छ घ्या जुदे में यह तो आपको पता ही होगा आट्री क्या करती है बिटा कि i मेरी जाद रखना, आर्ट में से जो बलड है, आर्ट को हमारे मोडी औरगन तक पहुचाएंगी, उसके बलड होगा, उसकों क्या बोलेंगे, बेटा, ऑक्सीजीजीनीटेट बलड के अंदर, सीवोटू का लेवल क्या होता है बेटा ज्याद और कम होता है सीवोटू का लेवल है तो साथो साथ एच प्लस का भी कोंसेंट्रेशन क्या होगा बेटा कम होगा यह हमने बात की थी बेटा respiratory system में, कहाँ पर बात की थी respiratory system में CO2 कम है, तो H plus क्या होगा कम होगा, और H plus कम होगा तो pH क्या होगी बेटा, ज्यादा होगी अब हम वेन के बात करते हैं वेन के अं दर pH कितनी होगी 7.2 होगी वेन क्या करते है हमारी body organ में से deoxygenated blood कहां पे लाती है heart मिलाएगी, तो vein के अंदर CO2 का level क्या होगा बिटा CO2 का level क्या होगा बिटा, ज्यादा होगा तो H plus का भी concentration क्या होगा बिटा ज्यादा होगा, ओके H plus का concentration क्या होगा बिटा ज्यादा, तो pH क्या होगे बेटा कम होगी pH क्या होगे बेटा कम कितनी होगे बेटा 7.2 comparison to artery तो एक question यहां से आ सकता है तो मुझे लगता है कि इस slide में आपको कोई doubt होगा नहीं तो next हम बात करते हैं बेटा blood composition किसकी बात करते हैं बेटा blood composition की तो blood composition में हम देखा जाए तो blood के अंदर mainly blood हमारा दो चीज़ों से बना हुआ कितनी चीज़ों से बना हुआ बेटा दो चीज़ों से तो कि एक होता है plasma कि एक क्या होगा बेटा plasma और दूसरी चीज़ की हम बात करें बेटा तो एक होगा formed element क्या होगा बेटा formed element जो आपकी anxiety में blood cell भी लिखा हुआ है क्या लिखा हुआ है बेटा blood cell ओके plasma कितना होगा बेटा 55% अब plasma क्या है उन सब के बारे में हम बात करेंगे plasma कितना होगा 55% और formed element कितना होगा बेटा तो कि 45% कितना होगा बेटा कोर्टी फाइफ परसंत है ओके चलो इतना समझ में आया ओके ब्लर कितनी चीजों से बना हुआ अगया धो चीजों से प्लाजमा इंट-ॉंट फेफ्टी-इवाइपर्संतों के आंदर हम बात करेंगे थो तो के में थी टीन होती है, कि इतनी चीज़े होगी बेटा, तेन, एक तो होता है बेटा, वोटर, एक क्या होगा बेटा, वोटर, एक होगा और्गेनिक सबस्टन्स, एक क्या होगा बेटा, और्गेनिक सबस्टन्स, और एक होता है बेटा, इन और्गेनिक सबस्टन्स, एक क्या होगा बेटा, इन सब के बारे में हम बात करेंगे, हाँ. प्लाज्मा में कितनी चीज़े है, बेटा? Water, organic substance, inorganic substance, ओके? Formed element में तीन टाइप के cell देखने मिलते है, बेटा? Formed element के अंदर कितनी टाइप के cell देखने मिलते है, बेटा? तीन टाइप के? एक तो होता है, बेटा. लुकोसाइट्स, और एक को हम क्या बोलेंगे, बेटा? थ्रॉम्भोसाइट्स, एक को हम क्या बोलेंगे, बेटा? थ्रॉम्भोसाइट्स, ओके? देखो इधर. अब मैं जो बोलती हूँ, वो ध्यान से सुनना. देखो. Approximately in water कितना होता है, बेटा? 92, 92%. कितना होता है, बेटा? 8-9%. और inorganic substance होता है, बेटा? 1%. कितना होता है, बेटा? 1%. ओके? इरिथ्रोसाइट्स, इरिथ्रो का मतलब होता है, बेटा? रेड. क्या होता है, बेटा? रेड. लुको का मतलब होता है, बेटा? बेटा? और thrombocytes, thrombos, thrombos, thrombos का मतलब होता है, clot, क्या होता है, clot, तो erythrocydes, उसको हम क्या बोलते है, RBC, क्या बोलते है, RBC, leukocytes को हम क्या बोलते है, WBC, हम सबको एक एक detail में बाद करेynnगे, और इसको हम बोलते हैं बेटा फ्लेटलेट, क्या बोलते हैं बेटा फ्लेटलेट, क्लियर यहां तक कोई डाउट रहना नहीं चाहिए, बहुती easy easy है, हम plasma detail, आज हम plasma cover करेंगे, क्या cover करने वाले हैं बेटा plasma, जो जो question आ सकता है, वो मैं बोलती जाओंगी, आप लोग not करते ज प्लाज्मा में दो तीन चीज़े है, water, organic substance and inorganic substance, तो पहले हम बात करने वाले हैं बेटा plasma, प्लाज्मा में से, वोटर तो सबको पता ही है, तुमने सुना, आप लोगों ने सुना भी होगा, कि हमारा जो blood है, वो रोज नया नया बनता ही जा रहा है, तो ब्लाज्मा में में क्या है, वोटर, वोटर कहां से आया, जो हम ड्रिम करता है तो उसी में सी है क्या बनता है बेटा, प्लाज्मा में बनता है, तो अब हम बात करेंगे बैटा, पहले organic substance के बादे, इसके बारे में बात करेंगे बीटा, organic substance तो उसे पहने थोड़ी terminology है वो देख लेते हैं organic substance से पहले हम यह terminology देख लेते हैं तो देखो plasma blood में से blood में से हमको क्या निकाल देना है formed element क्या निकाल देना है formed element उसको हम क्या बोलते है plasma, blood cell formed element का मतलब क्या है blood cell blood में से हम blood cell को minus कर देंगे तो जो बचे गा उसको हम क्या बोलेंगे plasma, अब हम serum के बाद करेंगे देखो हमको चोट लगती है चोट लगने की वज़े से यहाँपे थोड़ी देर के बाद क्या हो जाता है cloud क्या हो जाता है chapel यंदो यलो येलो इस हो जाता, वह जो यदो येलो येलो इश है ना बटा वह है др setup तो सिरम में हम क्या कर देंगे抗े plasma costs a plasma minus Ya- क्लोटिंग फेक्टर क्या माइनस करना है बिटा clotting factor और जो बचेगा उसको हम क्या बोलेंगे सीरम लिंफ लिंफ की हम बात करेंगे बिटा तो कि बलड में से बलड में लिंफ के बारे में बिटा इसी चेप्टर में हम डीटेल में पढ़ने वाले लिंफ कैसे बनता है क्यों ज़रूरी है, इतना अभी याद रखो, blood में से हम minus कर देंगे, बैटा, RBC प्लस, platelet, प्लस, macroprotein, और जो बचेगा, उसको हम क्या बोलेंगे, बैटा, lymph, क्या बोलेंगे, lymph, अब देखो, बैटा, यहां से question आ सकता है, buffer system of blood, blood की, हमने pH के बारे में बात कर दी, okay, artery में इस कितनी होती है, vein में कितनी होती है, okay, और कैसे होती है, बट उस pH को maintain कौन करता है, बैटा, pH को जो maintain करता है, उसको क्या बोलते है, बैटा, buffer system बोलते है, तो buffer system में यहां से question आ सकता है, बैटा, क्या है, हीमोग्लोबीन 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 जो हमारे बोडी के अंदर होता है RBC के अंदर होगा जो ऑक्सिजन और CO2 को ट्रांस्पोर्ट करता है वो हमने बात कर लिए रेस्पिरेटर सिस्टम में, कैसे बलड की pH को मेंटेन करता है, वो भी हमने रेस्पिरेटर सिस्टम में बात की थी, तो हिमोगलोबीन and and bicarbonate, HCO3, और हम sodium bicarbonate भी लिख सकते हैं, ये तो दो चीज है जो हमारी blood की pH को क्या करते हैं, मेंटेन करते हैं, अब हम blood volume की बात करें, तो blood volume is regulated by the kidney, ये हम बात करने वाल है, 19 चप्टर में पुरी रास सिस्टम है, उस सिस्टम का नाम क्या है रास, तो यहाँ पर मैं थोड़ा बता देती हूँ, हमारा जो blood है, वो मेंटेन रहता है, ऐसा तो नहीं ह हुआ ना, देखो, मैंने क्या बोला, blood के अंदर दो चीज है, में, एक तो है plasma, और दूसरा है form element, तो plasma में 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 कौन है, बेटा, water, तो ऐसा हुआ कि चलो, आज मैंने ज्यादा पानी पी लिया, तो blood का volume बढ़ गया, नहीं हुआ ना, क्यों नहीं हुआ बेटा, उसको maintain कर करना पड़ता है, और हो maintain करने का काम किसका होता है, बेटा, kidney का, किसका होता है, बेटा, kidney का, kidney में JG cell होते है, JG cell एक hormone बनाते है, JG cell जक्स्ट्राग्लोमिरूलल सेल, ओके, JG cell एक hormone बनाते है, जिसका नाम है, erythropoietin, क्या नाम है बेटा, erythropoietin, ये hormone है, क्या है, बेटा hormone ये क्या करता है बेटा तो ये जाएगा long bone में और long bone में कराएगा erythropoiesis क्या करवाएगा erythropoiesis in long bone किसके अंदर करवाएगा long bone के अंदर क्या होगा उसके अंदर bone marrow होगा bone marrow में इसको stimulate करता है इरythropoiesis कहां से release होता है तो कि जेजी सेल में से कहां पर होते है तो कि किद्मी में चलो यहां तक कोई doubt रहना नहीं चाहिए अब हम next देखते हैं हमारा plasma में प्लाजमा में तीन चीज़े थी थी water, organic substance and inorganic substance तो पहले हम बात करेंगे बेटा inorganic substance के बारे हैं ओके तो inorganic substance के हम बात करेंगे तो यहां से question आ सकता है बेटा कैसा question आएगा तो देखो क्वेशन के साथ आ सकता है बेटा तो कि आयंस में in inorganic substance में पहले तो उसका concentration कितना होगा बेटा बन परसंट और आयंस का कितना आयंस क्या-क्या होते है और concentration के हिसाब से इसकी sequence जो है वह मैं अभी लिखने वाली हूँ और salt तो आयंस के हम बात करेंगे बेटा तो सबसे ज्यादा पहले कुन आएगा बिटा क्लोराइड, फिर आएगा बिटा सोडियम, फिर आएगा बिटा पोटेशियम, फिर आएगा बिटा केल्शियम, और लास्ट में कुन आता है बिटा मेगनेशियम, तो यह सिक्वंस जो है वो आप लोगों को याद रखनी है, नीट म किसरा क्या है बैटा बाइकारबोनेट जो आमने अभी देखा बफर सिस्टम के लिए यूज होता है इसके लिए यूज होता है बैटा बफर सिस्टम ओके इन और्गिनिक सब्स्टंस में आपको इतना ही याद रखना है ओके चलो नेक्स्ट है बैटा और्गिनिक सब्स्टंस कोई बात नहीं, चलो, और्गेनिक सब्स्टंस के हम बात करेंगे, तो, और्गेनिक सब्स्टंस में हम चार चीज़ पढ़ने वाले हैं, बलड के अंदर पहले से बोल रहे हूं, बलड के अंदर में प्लाजमा, प्लाजमा के अंदर तीन चीज़, वाटर, और्गेनिक सब्स् इन ओर्गनिक सब्सेंस के बारे में हमने पढ़ लिया अब हम पढ़ने जा रहे हैं बिटा ओर्गनिक सब्सेंस जो कितने परसंटेज में होगा बिटा ओर्गनिक सब्सेंस कितना होता है बिटा 8-9% कितना होता है बिटा 8-9% ओके ओर्गनिक सब्सेंस में हम पढ़ने चार ज फिर है हमारा जो A है वो है प्रोटीन B क्या होगा बेटा हमारा ब्लड सुगर क्या होगा बेटा ब्लड सुगर तीसरा जो होगा वो होगा बेटा हमारा ब्लड कोलेस्ट्रॉल क्या होगा बेटा ब्लड कोलेस्ट्रॉल और fourth one जो होगा हमारा that is blood urea क्या होगा बिटा blood urea ये चार चीज के बारे में हम बात करने वाले हैं तो पहले से हम start करेंगे बिटा protein के बारे में organic substance में इतनी चीज़े आती है जो हमारे blood के अंदर present होती है तो चलो पहले हम बात करते हैं प्रोटीन के बारे में protein कितने टाप के protein होते हैं बिटा तो के mainly तीन टाप के protein देखने मिलते हैं कितने टाप के protein देखने मिलते हैं बिटा तीन टाप के एक होता है albumin क्या होता है बिटा albumin एक होता है बिटा fibrinogen एक क्या होता है बिटा fibrinogen जन एंड प्रो थ्रॉम्बीन एंड क्या बोलेंगे बेटा प्रो थ्रॉम्बीन ओके और लास्ट वन जो होगा जो हम डीटेल में पढ़ने वाले है बेटा ग्लोब्यूलीन उसका नाम क्या है बेटा ग्लोब्यूलीन तो पहले हम आल्ब्यूमीन और Fibrinogen के बारे में बात कर लेते हैं, तो Albumin और Fibrinogen, Albumin के बारे में मैं लिखू, तो smallest protein, blood protein, smallest smallest blood protein उसका function क्या है बेटा, तो के पहले तो बनता कहा है, तो के produced by लिवर, कहाँ पे बनता है बेटा, लिवर के अंदर, कहाँ पे बनता है, लिवर के अंदर, नेक्स्ट, इसका function क्या है, तो के Osmo Regulation, क्या करता है बेटा, Osmo Regulation, अब आपके दिमाग में question होगा, मैं Osmo Regulation कि इसको बोलते हैं, देखो, हमने 16 चेप्टर में क्या बात की थे बेटा, प्रोटीन की डेफिशियंस की वज़े से, एक disease होता है, देट इस कोश्योकर, जिसमें पेट फूल जाता है, ओके, तो यह क्या है बेटा, आल्ग्यूमिन है ना, क्या है, प्रोटीन है, ओके, तो हमारे बोडी के अंदर, वाटर, आयन्स, प्रोटीन, उस सबका concentration मेंटेन रहता है, उसको बोलते हैं बेटा, Osmo Regulation, उस सबका concentration क्या रहना चाहिए बेटा, मेंटेन रहना चाहिए, उसको हम क्या बोलेंते हैं बेटा, Osmo Regulation, और उस Osmo Regulation करने का काम किसका है, बेटा, आल्ग्यूमिन का, अब हम बात करते हैं, बेटा, Fibrinogen और Prothrombin, तो Largest Protein, ये कौन सा है, प्रोटीन है, बेटा, Largest Protein, Largest Blood Protein है, ये क्या था, बेटा, Smallest Blood Protein था, कहां पे बनता है, ये भी लिवर के अंदर बनता है, कहां पे बनता है, बेटा, लिवर के अंदर, और इसका function क्या है, बेटा, तो कि Blood को Clotting करने में help करता है, किसमें help करता है, बेटा, Blood को Clotting करने में, हम कहीं पे भी injured हो जाता है, थोड़ी देर के बाद वहाँ पे क्या हो जाता है, भीटा, एनिम्या हो जायेगा ना, तो ऐसा ना हो, तो हमारे नेचर में क्या किया, हमारे बोडी के इंदर clotting system होती है 13 clotting factor होते है जो आपको उसके नाम अभी याद नहीं रखना है क्योंकि पुरानी जो बुक्ती उसमें नाम भी थे अब नाम आपको नहीं याद रखना है clotting system भी हम इसी चप्टर में बात करने वाले है बट उसमें कौन मदद करेगा बेटा main जो है fibrinogen है largest blood protein है अब हम globulin की बात करेंगे बेटा बट globulin हमको detail में पढ़ना है तो इस slide में आपको कोई question नहीं होगा तो चोलो हम बात करते हैं बेटा पहले globulin की किसकी बात करते हैं बेटा globulin की तो globulin देखा जाए जो globulin है globulin protein अभी तक हमने क्या बात करें बेटा plasma में water, organic substance, inorganic substance organic substance में हम बात करें main protein protein में हम तिन टाइप के protein पढ़ा बेटा albumin, fibrinogen and globulin globulin की हम बात करेंगे तो यहाँ पे तीन टाइप के globulin protein है इतने टाइप के protein है बेटा, तीन टाइप के तो एक है बेटा alpha globulin एक क्या है बेटा, alpha globulin एक है बेटा beta globulin एक है बेटा, beta globulin और एक है बेटा gamma globulin एक क्या है बेटा, gamma globulin दाइप नो ओके चलो alpha and beta यह भी कहांपे बनते है बेटा तो के liver के अंदर ही बनते है ये दोनो कहांपे बनते हैं बेटा liver के अंदर ही बनते हैं ये भी किसके अंदर बनता है besa लिवर, ओके दोनों का function क्या है बेटा, function बता दू, दोनों का सेमी है, transport and, binding and transporting of, binding and, transport of, transport of food, ये किसका function के बारे में बात की बेटा, alpha and beta, ओके, gamma globulin हम detail में पढ़ने वारे है, gamma globulin को बेटा हम immunoglobulin भी बोलते है, क्या बोलते है बेटा, immunoglobulin आपको याद रखना है, क्योंकि ये आपके 12 में भी आता है बेटा, 8 चेप्टर में याद करो, IG, जिसको हम क्या बोलते है बेटा, IG, immunoglobulin, हमारे body के अंदर, कोई भी foreign particle आता है, तो हमारी body उसके against, antibody बनाता है क्या बनाता है बेटा, antibody, ओके, तो वो antibody क्या है बेटा, immunoglobulin, कौन बनाता है बेटा, immunoglobulin, ये liver में से बनेगा, नहीं, ये produced by, produced by plasma cell, कौन बनाता है बेटा, plasma cell, अब ये plasma cell कहां से आया बेटा, plasma cell मतलब, याद करो, चप्टर नमबर 8, plasma cell को हम activated B lymphocyte भी बोलते है बेटा, इसको हम क्या बोलते है बेटा, activated, activated B lymphocyte, lymphocytes के दो टाइप्स थे बेटा, T cell and B cell, B cell में दो टाइप्स, memory cell and plasma cell, plasma cell क्या बनाता है बेटा, gamma globulin, और यही globulin क्या करता है बेटा, अलग-अलग टैकल, antibodies बनाता है, ओके, तो plasma cell का दुसरा नम क्या है बेटा, activated B lymphocyte, ओके, produced by plasma cell, gamma globulin का दुसरा नम याद रखना है, उसका function, function लिख दू तो बेटा, यहाँ पे मैं लिख सकती हूँ, protection, हमारी body को defense system के लिए कौन responsible है बेटा, WBC, और WBC का एक cell types है, जिसका नाम है बेटा, lymphocyte, lymphocytes में, दो type, P cell and B cell, B cell में वापस दो types, plasma cell and memory cell, ओके, यह plasma cell क्या करेगा बेटा, जब produce antibody बनाना यह लगा तब इसकों क्या बोलेंगे बेटा, activated B lymphocyte और उसका function क्या हुआ बेटा, तो के protection, क्या हुआ बेटा, protection, चलो, इतने slide में कोई doubt होना चाहिए, ने, नेक्स्ट हम बात करते हैं बेटा, अब तक हमने क्या बात की बेटा, protein गे, दुसरा क्या था बेटा, sugar, ठाना, ओके, तो नेक्स्ट जो है, हमारा क्या है बेटा, sugar है, ब्लड सुगर, नोर्मल, ब्लड सुगर, कितना हुगा बेटा, नोर्मल ब्लड सुगर, 100 mg, 100 mg per deciliter, कितना होता है बेटा, नोर्मल ब्लड सुगर हमारे बोडी के अंदर, कितना होता है बेटा, 100 mg per deciliter, इसमें दो condition है बेटा, जो ब्लड सुगर हमारा हाई हो जाएगा, मतलब, greater than 100 mg per deciliter, तो इसको हम क्या बोलते है बेटा, hyperglycemia, क्या बोलेंगे बेटा, hyperglycemia, मिया का मतलब होता है, ब्लड, मिया का मतलब क्या होता है बेटा, ब्लड, जो 100 mg से क्या हो जाएगा बेटा, कम हो जाएगा, 100 mg per deciliter, तो उसको हम क्या बोलेंगे बेटा, hypoglycemia, क्या बोलेंगे बेटा, hypoglycemia, ओके, थर्ड हमने किसकी बारे में बात की थी बेटा, थर्ड हमने बात की थी बेटा, कोलेस्ट्रोल की, ब्लड कोलेस्ट्रोल, किसकी बात की थी बेटा, हमने ब्लड कोलेस्ट्रोल, कॉलेस्ट्रोल क़ UK कि इसके इसकी बात करने वालें है इसकी बात करने वाले है तो यूरिया कितना होना चाहिए बेटा, यूरिया की हम बात करें, तो approximately 22, 2240 mg per 100 ml of blood, कितना होना चाहिए बेटा, 2240 mg per 100 ml of blood, okay, if, if, यूरिया, यूरिया, इंक्रीज इन, इंक्रीज इन, बलड, तो उसको हम बोलते है बेटा, यूरेमिया, क्या बोलते है बेटा, यूरेमिया, मिया का मतलब मैंने क्या बोला बेटा, बलड, okay, if, यूरिया, इंक्रीज इन, बलड, उसको हम क्या बोलते है बेटा, यूर किसको लेड करता है बेटा आपको शायद पता नहीं होगा एनीमया इनीमया का मतलब क्या होता है ब्लड का जो रभी सी है हिमोग्लोबीन है वो कम हो जाना उसको क्या बहुत है फिर वह भी तुमने बात की होग जा सिकल से ले मिया याद करो, जो ज्यादा देर तक यूरेमिया होगा हमारे बोडी के अंदर, तो वो किसको लीड करेगा बेटा, एनेमिया को, तो यहाँ पे हमारा जो प्लाजमा वाला टॉपिक है, वो क्या होता है बेटा, खतम होता है, नेक्स्ट हम बात करते हैं बेटा, इरिथ्थ्रोसाइट्स की, तो उससे पहले हम देख लेते हैं, यहाँ तक किसी को कोई डाउट रहना चाहिए, नहीं, चलो, यहाँ तक रखते हैं, नेक्स्ट जो हमारा फॉर्मड एलिमेंट है, वो नेक्स्ट लेक्च्टर से हम स्टार्ट करेंगे, थेंक्यू,